अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to home mom PK. उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। अच्छा, आज की जो व्लॉग है ना उसमें मैं फ़ातिमा के बर्थडे की decoration करने लगी हूँ और बच्चों के लिए मैंने बनाया यम्मी सा ट्राइफल। आज फ़ातिमा फ़ातिमा का बर्थडे था तो फ़ातिमा रेडी हो चुकी थी स्कूल जाने के लिए। मैंने सुबह सुबह शूट किया उसको स्कूल भेजते हुए और उसके बाद जो है ना मैंने उसकी बर्थडे की decoration स्टार्ट कर दी। तो उसके लिए मैंने जो है ना ब्लू और पिंक कलर की थीम रखी, तो ब्लू और पिंक कलर के जो है ना मैंने चार्ट पेपर ले लिया और उसको मैंने हार्ट शेप में काट लिया। और उसके बाद मैंने रिबन लिया था और रिबन पे ना मैंने थोड़े थोड़े डिस्टेंस से ना ये हार्ट जो है ना मैंने पेस्ट कर दिए। अच्छा, एक और मैंने आप लोगों से रिक्वेस्ट करनी है, अगर आपको मेरे व्लॉग्स अच्छे लग रहे हैं तो काइंडली चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पूरी देखा करें, वीडियो को लाइक भी किया करें। अब ये जो है ना सारे मैं हार्ट जो है इसी तरह अटैच कर लूँगी। एक एक जो है ना मैंने लेंथ जो है मेज़र कर ली थी कि मुझे कितनी लेंथ चाहिए, तो मेरा जो है ना मैंने सेवन एक जो है ना मैंने रिबन पे लगाए, एक एक रिबन पे थोड़ा थोड़ा मैंने डिस्टेंस रख लिया और सेवन मेरे पेस्ट हुए थे। आप अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग जितना लंबा आपने रखना है या जितनी आपकी decoration की स्पेस है उसके अकॉर्डिंग आप ना इतना लंबा बना सकते हैं। ये सारे हार्ट पेस्ट करने के बाद मैंने जो है ना बलून जो है उसको फ़िलअप कर लिया। सारे बलून जो है मैंने खुद ही फ़िलअप किए, बच्चों ने मेरी इसमें हेल्प की। तो उसके बाद मैंने ये बलून्स को ना इस तरह फोर फोर बलून्स को ना मैंने अटैच कर लिया था। तो उसके इसकी हम decoration करेंगे। इसके बाद मैंने ना एक ग्रे पेपर लिया था पिंक कलर का। इस ग्रे पेपर को मैंने पूरा खोला पहले, पूरा खोलने के बाद मैं इसको ना फ़ोल्ड करूँगी दो हिस्सों में और इसको दरमियान से मैं काट लूँगी। अब ये जो है मेरा फ़ैन चल रहा था तो क्रे पेपर बहुत ज़्यादा उड़ रहा था और इसलिए फ़ातिमा ने मेरी हेल्प की। अब मैंने इसको फ़ोल्ड किया है, बिल्कुल मिड में से फ़ोल्ड करना है और दरमियान में से काट लेना है। दरमियान में से काटने के बाद मैं इसको एक दफ़ा फिर से फ़ोल्ड करूँगी और फिर दरमियान में से काट लूँगी। अब इन दोनों को जो है ना मैं दोबारा से फ़ोल्ड करूँगी। आपने ना ये बहुत ही केयरफुली काटना है क्योंकि क्रे पेपर बहुत ही सॉफ्ट होता है, तो ये जो है ना फटने का इसमें बहुत होगा कि अगर आप इसको ज़रा सा भी हार्ड ट्रीट करेंगे तो ये फट सकता है, इसलिए आपने इसको सॉफ्टली काटना है। अब इसको मैं फ़ोल्ड करना स्टार्ट करूँगी। पहले मैंने एक साइड से इसको फ़ोल्ड किया है, फिर मैं दूसरी साइड से फ़ोल्ड करूँगी, जैसे हम बचपन में करते थे, आपको याद होगा इस तरह हम फ्लिप फ्लॉप करते थे। तो ये एक साइड से फ़ोल्ड किया, फिर दूसरी साइड से किया, फिर इसी तरह मैं जो है ना पूरे चार्ट पेपर को ना फ़ोल्ड कर लूँगी और इसको एक मैं जो है ना स्ट्रेट शेप में ले आऊँगी। अब जो है ना ये आप पे डिपेंड करता है कि अगर आप छोटा फ्लावर बनाना चाहें ना तो मैं आप छोटा भी बना सकते हैं, मतलब इस एक चार्ट पेपर को दरमियान में से काट के आप दो भी बना सकते हैं, लेकिन मैं एक ही बना रही थी और मेरा था कि मैं एक ही बड़ा बना लूँ, तो इसलिए मैं एक ही बना रही थी। अच्छा, अब मैं इसमें इसको ना मिड से फ़ोल्ड कर लूँगी और मिड से फ़ोल्ड करके ना मैंने इलास्टिक बैंड लगा दी थी इसके दरमियान में, क्योंकि इसको यहाँ से सिक्योर करना, स्टेपल इस पर यूज़ नहीं होना था, इसलिए मैंने इस पर इलास्टिक बैंड यूज़ की। इसको मैं दरमियान में से जो है ना सिक्योर कर लूँगी इलास्टिक बैंड से।
और उसके बाद मैं इसके एजेस की ना कटिंग कर लूँगी। एजेस की कटिंग आप वी शेप में भी कर सकते हैं और राउंड शेप में भी कर सकते हैं। मैं वी शेप में कटिंग कर रही हूँ, लेकिन अगर इसकी राउंड शेप में भी कटिंग करें तो तब भी बहुत ही प्यारी फ्लावर की लुक आएगी। अच्छा, ये जो है ना मेरी, मैं थोड़ी कम ही decoration करी थी इसलिए मैंने एक फ़्लावर बनाया है। अगर आपकी decoration थोड़ी ज़्यादा है, थोड़े ज़्यादा गेस्ट आ रहे हैं तो आप ना ज़्यादा decoration भी कर सकते हैं। फोर फाइव फ्लावर्स बना के लगाएं तो ये आपकी और भी अच्छी लुक आएगी। इसकी कटिंग करने के बाद अब मैं इसको ओपन करने लगी हूँ।
अब ये देखें, इस तरह मैं अपने फ्लावर को ओपन करूँगी और एक एक जो इसकी लेयर है ना इसको मैं खोलते जाऊँगी।
इसको मैंने इस तरह पहले से खोल लेना है और फिर इसकी एक एक लेयर जो है ना मैंने केयरफुली ओपन करनी है।
लेयर आपने बहुत केयरफुली खोलनी है क्योंकि आपको दोबारा से मैं बता रही हूँ क्रे पेपर है तो ये फट सकता है, इसलिए आपने बहुत ही जो है ना केयरफुली इसकी एक एक लेयर को ओपन करना है।
ये क्रे पेपर है तो क्रे पेपर आपको पता है सौ ये फट सकता है, तो आपने इसको बहुत सॉफ्टली ओपन करना है, बहुत केयरफुली ओपन करना है।
और जब सारी लेयर्स ओपन हो जाएंगी तो ये आपका एक प्यारा सा जो है ना फ्लावर बन जाएगा।
एक एक लेयर को हम ओपन करते जाएंगे। इसको मैं फॉरवर्ड करके दिखा रही हूँ, कुछ भी एडिट नहीं कर रही क्योंकि आपको अच्छे से समझ आ जाए कि फ्लावर किस तरह ओपन करना है और किस तरह की इसकी शेप आएगी।
ये मैं थोड़ा सा फॉरवर्ड करके दिखा रही हूँ ताकि आपको पता चल जाए मैं कुछ भी इसमें से कटिंग नहीं कर रही। तो ये देखें सारी लेयर्स ओपन करने के बाद।
ये सारी लेयर्स ओपन करने के बाद एक बहुत ही प्यारी सी जो है ना फ्लावर की लुक आ जाएगी, जिसको मैं अपनी decoration में पेस्ट कर लूँगी। इस तरह का जो है ना प्यारा सा फ्लावर बन जाएगा। आप इसको छोटा भी बना सकते हैं, बड़ा भी बना सकते हैं। मैं एक फ़्लावर यूज़ कर रही हूँ तो इसलिए मैं जो है ना इसको थोड़ा बड़ा फ्लावर बनाया है। अगर आप थोड़े ज़्यादा बना रहे हैं तो आप छोटे छोटे फ्लावर्स भी बना सकते हैं। अच्छा, decoration का काम मेरा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका था तो इसलिए मैंने ना आ, सोचा कि अब मैं बच्चों के लिए ट्राइफल बना लूँ। ट्राइफल के लिए कस्टर्ड मैंने पहले से बना के रख लिया था। जैसे हम सिंपल कस्टर्ड बनाते हैं बच्चों के लिए घर में, उसी तरह हम कस्टर्ड बनाएंगे। उसको मैंने एक बाउल में ट्रांसफ़र किया। अच्छा, ये सारा कस्टर्ड ट्रांसफ़र करने के बाद मैं इसमें डालूँगी फ्रूट कॉकटेल। फ्रूट कॉकटेल का जो टिन पैक आता है वो मेरा हाफ़ यूज़ हुआ था इसमें। बच्चे माशाल्लाह बहुत शौक़ से फ्रूट कॉकटेल खा लेते हैं तो इसलिए मैं जो है ना बच्चों के लिए वो भी ऐड कर देती हूँ। फ्रूट कॉकटेल का आपने इसमें पानी नहीं डालना, सिर्फ आपने फ्रूट कॉकटेल ही डालना है इसमें। अच्छा, अब इसके पीसेस डालने के बाद मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और उसके बाद मैंने ना इसमें केक भी डाला था। केक जो है बच्चे नहीं वैसे लाइक करते इसमें कस्टर्ड में, लेकिन मैंने अपने लिए जो है ना केक भी ऐड कर लिया क्योंकि मुझे जो है ना इसमें ट्राइफल में केक का बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। वैसे तो इसमें प्लेन केक हो जो घर में बेक किया हो तो उसका ज़्यादा मज़ा आता है, लेकिन अभी मेरे पास प्लेन केक नहीं था तो मैंने कप केक्स ही ऐड कर लिए। हालांकि मुझे कप केक्स का इतना मज़ा नहीं आया इसमें, लेकिन अगर तो प्लेन केक हो तो उसका तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। अच्छा, मैंने अब इसमें तीन कप केक ऐड किए हैं और उसको मैंने डिप कर दिया है। डिप करने के बाद जो है ना मैंने जेली भी पहले से तैयार करके रख ली थी। जैसे हम सिंपल जेली बनाते हैं वही बॉक्स वाली, वही मैंने बनाई और उसको मैंने फ्रीज़ होने के लिए रख दिया था। बाद में मैंने उसके क्यूब्स काट लिए और उन क्यूब्स को भी जो है ना मैं अब इस मिक्सचर के ऊपर डाल दूँगी। ये सारे क्यूब्स जो है मैं मिक्सचर के ऊपर डाल दूँगी। अच्छा, मेरी जो रूटीन है ना, मैं बच्चों के लिए कोई ना कोई स्वीट्स में भी इस तरह की चीज़ बना के रख लेती हूँ बच्चों के लिए जो भी उनको पसंद है। तो आज तो फ़ातिमा का बर्थडे था तो मैंने उसके लिए ये बना लिया क्योंकि बच्चे शौक़ से खा लेते हैं। उसके बाद ये जो है ना मेरी decoration जो है मैंने इस तरह सिंपल सी decoration कर ली।
माशाल्लाह ये बहुत ही खूबसूरत लग रही थी। तो अगर आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा है तो काइंडली आपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है। वीडियो को लाइक करें, वीडियो को पूरा देखा करें। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।